जब इनके होने के सबूत ही इतने कम हैं तो हम भूत प्रेतों से डरते क्यों हैं? एक आत्मा मरने के बाद भी आत्मा ही रहती है। प्रेत आत्माएं कोई जादुई जंतु नहीं है कि हमारे किस्मत के साथ खिलवाड़ कर सकें। दोस्तों, हमने गौरव सर के ऊपर तीन वीडियो की सीरीज बनाई थी जहां हमने उनके कुछ केसेस को डिस्कस करा था और तभी मैंने कहा था कि इस साल के एंड से पहले हम एक स्पिन ऑफ टाइप की वीडियो भी लाएंगे जिसमें उनके केसेस के साथ साथ उनके मृत्यु और आफ्टर लाइफ पे भी प्रकाश डाली जाएगी। वेल, ये वही वीडियो है जो कि काफी इंटरेस्टिंग होगी एंड एज ऑलवेज ये सारी बातें मैं गौरव सर पे लिखी हुई किताब घोस्ट हंटर से पढ़ के बता रहा हूं, जिसे अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके खरीद सकते हैं। So now with that said, let's roll the intro.
A lot of people told me that ghosts are just imagination or product of some.
Prithviraj cemetery Delhi में स्थित एक कब्रिस्तान है जो कि आजादी के कई साल पहले से यहां मौजूद है। बेन फर्नांडिस कई सालों से इस कब्रिस्तान के केयर टेकर और इंचार्ज रहे हैं। यह कब्रिस्तान खान मार्केट एरिया के पास शाहजहां रोड पर स्थित है और अक्सर आसपास के लोकल्स के कौतूहल का कारण रहा है। इन्हीं में से एक आदमी किसी दिन आधी रात को अपने काम से वापस लौट रहा था जब उसने बताया कि उसने सेमेट्री के गेट के बाहर एक औरत को देखा जिसने सफेद गाउन और सफेद हैट पहन रखा था। आदमी का कहना था कि वो औरत लगातार उसे देखे जा रही थी, जिस वजह से उसने अपनी गाड़ी रोक के उसकी मदद करनी चाहिए, लेकिन टू his utter surprise गाड़ी घूमते ही वो औरत वहां से गायब हो चुकी थी। इस घटना और इससे जुड़ी और कई अफवाहें सुनने के बाद फर्नांडिस साहब ने आईपीएस से कांटेक्ट किया ताकि सच्चाई की जड़ तक पहुंचा जा सके। फर्नांडिस ने गौरव सर को बताया कि सेमेट्री के बाहर अजीबोगरीब आवाजें आना और किसी की मौजूदगी महसूस करना उनके लिए आम बात है। इस कब्रिस्तान में कुछ कब्र करीब 1940 से पहले से मौजूद रहे हैं, जिसके कारण कई आत्माएं यहां घूमती महसूस होती हैं, लेकिन इससे पहले उन्होंने कभी किसी सफेद कपड़े पहने औरत को यहां नहीं देखा। 9 अक्टूबर 2012 को गौरव अपनी टीम और एक जर्नलिस्ट आर्तिका मेहरा के साथ सेमेट्री के इन्वेस्टिगेशन के लिए पहुंचे। उनके साथ राज भी थे जिन्होंने अभी अभी आईपीएस को ज्वाइन किया था, अतः उन्हें भूत प्रेतों में ज्यादा आस्था नहीं थी। हैरानी की बात यह थी कि आज से ठीक दो रात पहले भी कुछ पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स पृथ्वीराज सेमेट्री का जायजा लेने पहुंचे थे, मगर उनके हाथ कोई सबूत नहीं लगा था। राज लगभग श्योर थे कि जरूर बारिश वगैरह के कारण किसी को नजर का धोखा हुआ होगा और फिर लोगों ने भूत प्रेतों वाली अफवाह फैला दी होगी। लेकिन रात के ठीक साढ़े नौ बजे राज के विचार हमेशा के लिए पलट गए। उस दिन टीम में कुछ छह लोग थे और राज और गौरव सेमेट्री के दक्षिण हिस्से में ईवीपी, ईएमएफ मीटर वगैरह लगाकर सबूत इकट्ठा करने की कोशिश में लगे थे। तभी वहां काफी तेज हवा चलने लगी और जब गौरव ने पूछा कि क्या यह कोई साइन है तो उन्हें एक विस्परिंग साउंड आया which said हाँ। इस पॉइंट पे ईएमएफ मीटर की रीडिंग 0.9 mg से बढ़कर 7 mg तक पहुंच चुकी थी। राज ने तुरंत चेक किया कि कहीं कोई फोन वगैरह तो ऑन नहीं जिसने ईएमएफ की रीडिंग के साथ छेड़छाड़ करी हो, मगर वहां आसपास कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मौजूद नहीं था। ऐसे में गौरव स्पिरिट से कांटेक्ट बनाने की कोशिश करते हैं और ये स्पिरिट भी के टू मीटर के जरिए रिस्पॉन्ड करने लगी थी। मीनवाइल राज लगातार अपने कैमरा से तस्वीरें लिए जा रहे थे। बाद में जब उन्होंने कैमरा रील्स चेक किया तो उन्हें लेडी इन वाइट साफ साफ नजर आई, जो किसी सफेद आकृति के रूप में कैमरा में कैद हो गई थी। इस इंसिडेंट के बाद गौरव अपनी टीम के साथ और तस्वीरें इकट्ठा करने में लग गए और इधर आर्तिका और अंशुल, जो कि एक साइकिक थे, सेमेट्री के दूसरे हिस्सों में तस्वीर खींचने लगे। कुछ देर बाद आर्तिका काफी थक चुकी थी, इसलिए उन्होंने अंशुल और बाकी लोगों को आगे बढ़ने बोल दिया और खुद वहीं एक कोने में बेंच पर बैठ गई। अचानक उन्हें महसूस हुआ कि किसी ने उनके कान में कुछ बुदबुदाया है। इस आवाज से आर्तिका काफी डर गई और हड़बड़ाकर वहां से उठकर अंशुल और बाकी लोगों को पुकारने लगी, लेकिन टू हर अटर सरप्राइज किसी तक उनकी आवाज पहुंच ही नहीं रही थी। अब तक वो काफी चिल्लाने लगी थी और दौड़ते हुए किसी तरह वो बाकी टीम मेंबर्स तक पहुंची। अंशुल ने बताया कि उन्हें उसकी आवाज बिल्कुल भी सुनाई नहीं दी, लेकिन आर्तिका कुछ सुनने की हालत में नहीं थी और होती भी कैसे। अंशुल के ठीक पीछे एक लंबी चौड़ी औरत खड़ी थी जिसने ढेर सारे फ्रिल्स वाला एक सफेद गाउन और एक लंबा हैट पहना हुआ था। ये औरत आर्तिका को देखकर हंस रही थी और घबराते हुए आर्तिका अंशुल को अपने पीछे देखने को बोलती है, लेकिन जैसे ही अंशुल मुड़ता है वो लेडी गायब हो चुकी थी। तो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद गौरव ने फर्नांडिस से पूछा कि क्या वहां किसी मेरी नाम की औरत का कब्र दफनाया गया था। इसके बाद गौरव सर ने जब ईवीएफ को ऑन किया तो उन्हें क्लियरली एक औरत की आवाज सुनाई दी जो अपना नाम मेरी बता रही थी। पता करने पर टीम को फर्नांडिस ने बताया कि इस सेमेट्री में छह कब्रें हैं जो 1940 के दशक से यहां मौजूद हैं। उन्हीं में से एक का नाम है मेरी और मेरी शायद इस सेमेट्री में दफनाई जाने वाली पहली औरत थी। गौरव सर ने आगे बताया कि मेरी की मौत ब्रिटिशर्स के हाथों बहुत दर्दनाक हालत में हुई थी और अब वो यहाँ अपने आप को कैद महसूस करती है। शायद यही वजह है कि आते जाते लोगों को वो दिखाई दे जाती है। वो सिर्फ अपनी बेबसी लोगों को बताना चाहती है और उसका इरादा हमें नुकसान पहुंचाने का नहीं है। अब दोस्तों, आत्माओं की कहानियों में हमने अक्सर देखा है कि उनका इरादा हमें नुकसान पहुंचाने का नहीं होता, बल्कि वो हम तक अपना मैसेज पहुंचाना चाहते हैं। ऐसे में कहानी में एक मिस्टीरियस पॉइंट जुड़ जाता है और मुझे पर्सनली ऐसी हॉरर मिस्टीरियस कहानी सुनना बहुत पसंद है, जो कि मैं KukuFM पे हमेशा ऑडियो फॉर्मेट में सुनता हूँ। रिसेंटली मैं KukuFM पे नैना और वो रास्ता, ये दोनों कहानियों को सुना और ऑडियो फॉर्मेट की खास बात यह होती है ना कि आप इसे कहीं भी और कभी भी सुन सकते हैं। अब ये दोनों कहानियां काफी दिलचस्प थी एंड यहाँ अमेजिंग बात यह है कि ये जो कहानियां होती हैं ना वो रीजनल लैंग्वेजेस में भी अवेलेबल होती हैं, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश इत्यादि। अब जहां मुझे हॉरर पसंद है, वहीं मेरा जो एक दोस्त है उसे बड़े पर्सनालिटीज की लाइफ हिस्ट्री जानना बहुत पसंद है, तो वो KukuFM का इस्तेमाल ऐसी ही बायोग्राफीज को सुनने के लिए करता है। बेसिकली आपको KukuFM पे आपके मनपसंद जॉनर की कहानी, ऑडियो शोज और बुक समरीज मिल जाती हैं, जिसे आप आराम से सुनिए और अपना नॉलेज गेन कीजिए। ऐसे में नया साल आ रहा है तो नए साल पे कुछ नया सीखना चाहिए और इसमें KukuFM आपका बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो ऐसे में देर मत करो, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है, उस पर क्लिक करो, KukuFM को डाउनलोड करो और वहां मेरा कोड HAUNTT50 यानी हॉन्ट फिफ्टी का इस्तेमाल जरूर करना ताकि आपको ईयरली सब्सक्रिप्शन पे 50% ऑफ मिल सके। Happy listening.
As being a paranormal investigator, my job was to find what actually ghosts are.
प्रस्तुत की गई कहानी मेरी अपनी आप बीती है। इस लेख में मैंने ये बताया है कि किस तरह paranormal investigator Gaurav Tiwari sir की मदद से मैंने अपने पति की आत्मा से बातचीत की। दिल्ली में रहने वाली डॉक्टर नंदिनी कपूर बताती हैं कि उनकी जिंदगी किसी भी शादीशुदा जोड़े की तरह नॉर्मल थी, लेकिन फिर एक दिन एक भयानक हादसा होता है जिससे उनकी जिंदगी पूरी तरह बदल गई। 31 मई 2013 को हर रोज की तरह उनके पति विजय अपने काम पे जाते हैं और वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे। उस दिन दोपहर के दो बजे यूनिवर्सिटी से एक कॉल आता है जहां नंदिनी को बताया जाता है कि उनके पति को हार्ट अटैक आया है। लोगों के बहुत कोशिश करने के बावजूद हॉस्पिटल पहुंचते हुए ही विजय की जान चली गई। इस हादसे ने नंदिनी और उनके छोटे से बेटे आदित्य की जिंदगी में उथल-पुथल मचाकर रख दी, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि ये तो सिर्फ शुरुआत थी। तो विजय के जाने के बाद नंदिनी को हर वक्त घर में किसी अनजान प्रेजेंस का होना महसूस होता था। कई असाधारण गतिविधियां भी होने लगी थी और वो कहती हैं कि अंतिम संस्कार होने से भी पहले विजय का मोबाइल फोन अलग-अलग टाइम जोन दर्शाने लगा। चौथे के अगले दिन किसी ने डोरबेल को कई बार बजाया, लेकिन चेक करने पे वहां कोई भी नहीं था। नंदिनी जब अपने पति की अस्थियां लेकर हरिद्वार जा रही थी तब उन्होंने रास्ते में विजय का फोन ऑन किया, जहां सुबह के साढ़े सात बजे किसी ने यूनिवर्सिटी को फोन लगाया था। ये कैसे मुमकिन हो सकता था, क्योंकि फोन नंदिनी के पास था और स्विच्ड ऑफ था। कई दिनों बाद तक कुछ न कुछ घटनाएं होती रहीं और नंदिनी बताती हैं कि उन्हें कई बार पर्दों के खिसकाए जाने की या बर्तनों के गिरने की आवाज आती रही। यहाँ तक कि एक बार उन्हें विजय के फोन से अपने फोन पर कई ब्लैंक मैसेजेस मिले। जब विजय का फोन चेक किया गया तो उनके आउटबॉक्स में कुछ भी नहीं था। हद तो तब हो गई जब 28 सितंबर 2013 को आदित्य की तबीयत अचानक खराब हो गई और उन्होंने अंधेरे कमरे में विजय की परछाई को खड़ा देखा। वो कहती हैं कि उन्हें ऐसा लगा कि विजय उनकी देखभाल करने के लिए यहीं मौजूद है और इसी के अगले दिन आदित्य की तबीयत एकदम ठीक हो गई। अब इस दौरान नंदिनी ने आफ्टर लाइफ स्टडीज और कम्युनिकेशन के बारे में पता लगाना शुरू किया, जिस दौरान उन्हें इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के बारे में पता चला। उस वक्त नंदिनी उनसे मिलने गई और सारी घटनाओं के बारे में बताया। गौरव समझ चुके थे कि विजय की आत्मा एक इंटेलिजेंट आफ्टर लाइफ सोर्स है और अपनी एनर्जी के थ्रू नंदिनी से जुड़ना चाहती है। उन्होंने नंदिनी को ईवीएफ और वॉइस रिकॉर्डर की मदद से विजय की आत्मा से जुड़ना सिखाया। नंदिनी कहती हैं कि उनके लिए यह काफी मुश्किल था। कई सेशंस में वो विजय की आवाज रिकॉर्ड तो करती थी, लेकिन उन्हें समझ पाना काफी मुश्किल था। लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने सेशंस को ध्यान से समझना सीखा और विजय की बातें समझने लग गई। वो रिकॉर्डेड सेशंस को गौरव के पास ले जाती और गौरव उनके लिए hello, thank you, love you जैसे शब्द ट्रांसलेट कर पाते हैं। धीरे-धीरे ईवीएफ ट्रेनिंग अच्छे से काम करने लगी और विजय ने गौरव के जरिए नंदिनी को कई बातें बताई। उन्होंने नंदिनी को हिम्मत रखने को कहा और बताया कि वो दूसरी दुनिया में सुरक्षित महसूस कर रहे हैं। कभी-कभी तो विजय कंप्लीट सेंटेंसेस में बात कर पाते थे, हालांकि ये आवाज बहुत लो पिच पर रिकॉर्ड होती थी और उन्हें काफी रिफाइन और ट्रांसलेट करना पड़ता था। इस अद्भुत घटना के कारण नंदिनी को आगे चलकर society of psychic research London की तरफ से एक रिसर्च ग्रांट अवार्ड किया गया उनकी ईवीएफ रिकॉर्डिंग्स को सर्वाइवर रिसर्च का कीमती सबूत माना जाता है। यहाँ तक कि गौरव ने नंदिनी को आईटीसी यानी इंस्ट्रूमेंटल ट्रांस कम्युनिकेशन भी सिखाया, जिसकी मदद से हम पानी के जरिए किसी आत्मा की तस्वीरें खींच पाते हैं। उन्होंने फिफ्थ जुलाई 2015 को आईटीसी की मदद से विजय की एक तस्वीर भी खींची। उनकी कहानी को गौरव पूरी दुनिया तक पहुंचाए और इस वाक्य पे आज तक पर एक एपिसोड भी शूट किया गया था, जहां प्रोग्राम अद्भुत अविश्वसनीय अकल्पनीय में नंदिनी अपनी और विजय की कहानी बताती हैं। वाकई ये उनके लिए एक अविश्वसनीय अनुभव ही था।
Do we need to be scared of those? No. Why? Because they were just people who survived physical death.
मेघना आईपीएस के साथ 2015 से काम कर रही थी। उनका कहना था कि गौरव अपने टीम मेंबर्स को अपने परिवार की तरह मानते थे। उन सब के साथ समय बिताना और पर्सनल गाइडेंस देना उन्हें काफी पसंद था। कहीं ना कहीं वो अपने टीम को इंडिपेंडेंट बनाना चाहते थे। 7 जुलाई 2016 को हर रोज की तरह मेघना अपनी मां के साथ डिनर करने के बाद सोने चली गई। अभी शायद कुछ मिनट ही बीते थे कि उन्हें एक आवाज सुनाई दी। वो हड़बड़ा कर उठ गई। उन्होंने देखा कि घर की लाइट चली गई है। स्टिल घर का कंप्यूटर समहाउ ऑन था और मेघना को एक धीमी सी आवाज सुनाई दी जो कि उसे पुकार रही थी। सरप्राइजिंगली ये आवाज हूबहू गौरव सर से मिलती थी। तभी लाइट वापस आई और मेघना को आईपीएस के मेंबर सिद्धार्थ का कॉल आता है, जो मेघना को बताते हैं कि गौरव सर अब नहीं रहे। हादसे के कुछ महीने पहले गौरव अक्सर केसेस पर खुद जाया नहीं करते थे। वो टीम से कटे-कटे रहने लगे थे और टीम को लगा कि मे बी उनके घर पे कुछ इश्यूज होंगे, लेकिन यहाँ ये भी पॉसिबिलिटी थी कि गौरव सर अकेले किसी गुप्त केस पे काम कर रहे थे। मेघना बताती हैं कि गौरव सर की मौत से कुछ वक्त पहले उन्होंने ट्रेन से सफर करने के दौरान एक विजन देखा था। इस विजन में वो ट्रेन पे अपने बगल वाले सीट पे खुद को बैठा देखे थे, जस्ट that उनका चेहरा पीला पड़ गया था और उनके गले पे काले रंग का निशान था। डॉक्टर जितेंद्र नागपाल ने गौरव तिवारी की मौत पर द टाइम्स ऑफ इंडिया से कहा था कि यह कोई असाधारण बात नहीं है। एक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर की जिंदगी बहुत मुश्किल होती है। कई बार अनजान शक्तियों से संपर्क करना, दो दुनिया के बीच जूझना किसी की भी मेंटल एनर्जी चूस लेगा। हादसे के ठीक एक दिन पहले गौरव देर शाम ऑफिस आए। सिद्धार्थ तब किसी केस पे काम कर रहे थे और गौरव सर कहते हैं कि जल्द ही एक केस आने वाला है सिद्धार्थ, खैर छोड़ो, काफी रात हो गई है, तुम भी घर के लिए निकल जाओ, मैं भी चलता हूँ। ये कहकर गौरव सर वहां से चले गए और अगली सुबह क्या हुआ ये हम सब जानते हैं।
Basically emotional, you know, emotional body. So if their emotions are very intense, you can be influenced sometimes.
मेघना बताती हैं कि गौरव को मुंबई में पनवेल के पास बसा एक बंगलो काफी पसंद था। उन्होंने अपनी टीम से कहा भी था कि अगर उन्हें कुछ हो जाए तो मौत के बाद वो शायद यहीं मिले। 2 सितंबर 2016 को गौरव के जन्मदिन वाले दिन सिद्धार्थ और मेघना ने उनकी आत्मा से कांटेक्ट करने की कोशिश की। हालांकि ये स्पिरिचुअल कांटेक्ट उनके लिए अनऑफिशियल और काफी पर्सनल था, फिर भी वो दोनों इस बंगले में अपने साथ ईएमएफ मीटर, कैमरा आदि लेकर पहुंचे। मेघना बताती हैं कि बंगले में दाखिल होते ही उन्हें महसूस हुआ कि ईएमएफ की रीडिंग बदल गई है और आसपास काफी ठंड हो चुकी थी। सिद्धार्थ ने कैमरा ऑन किया और फिर दोनों एक कमरे में जाकर ईवीपी वगैरह सेट करने लग गए। इस दौरान ये दोनों गौरव सर से कनेक्ट भी कर पाए, लेकिन इनके बीच क्या बातें हुई ये हमें नहीं बताया गया है। Now Alan Taylor haunting Austria की टीम में गौरव के साथ काम कर चुकी हैं। वो गौरव की अच्छी दोस्त हुआ करती थी। उनके अनुसार उन्होंने दो बार गौरव की स्पिरिचुअल बॉडी से कांटेक्ट किया है। पहली बार उन्होंने गौरव को 7 जुलाई 2016 को देखा था। उस दिन वो अपने दोस्त की मौत से बहुत दुखी थी और दिन भर अपने कमरे में ही बैठी हुई थी। रात के ठीक ग्यारह बजे एलन सोने के ख्याल से उठी और बाथरूम की तरफ बढ़ी। जब वो वॉशरूम में अपना चेहरा धो रही थी तो उन्हें एक कोने में गौरव सर खड़े हुए दिखाई दिए। उन्होंने एक सफ़ेद रोब और ऑरेंज स्टैच पहना हुआ था। एलन बताती हैं कि गौरव काफ़ी शांत लग रहे थे, मानो बस उन्हें तसल्ली देने आए हों कि वो ठीक हैं। एलन आगे बताती हैं कि 2019 में उन्होंने ओल्ड गीलोंग गाउल में एक पब्लिक इन्वेस्टिगेशन ऑर्गेनाइज करवाया था। ये वही गाउल था जहां हॉन्टिंग ऑस्ट्रेलिया की टीम ने कभी इन्वेस्टिगेशन किया था। इस इवेंट के दौरान कई घटनाएं होने लगी, जैसे बार बार उनका सेटअप माल फंक्शन करने लग गया, सारे डिवाइस इधर से उधर होने लगे, जबकि ये सब बहुत अच्छे से सेट किया गया था। एलन को समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा अचानक क्यों हो रहा है। कुछ देर बाद इन्वेस्टिगेशन में मौजूद दो साइकिक डैनी और मेलेनी एलन के पास आए और उन्होंने बताया कि ये गड़बड़ी गौरव की आत्मा कर रही है और वो अभी यहीं स्पिरिचुअली मौजूद है। एलन बताती हैं कि उन्हें डैनी और मेलेनी की बात पर बिल्कुल यकीन नहीं हुआ। उन्हें लगा कि ये उन्हें बेवकूफ़ बना रहे हैं, लेकिन फिर डैनी ने उन्हें कुछ ऐसे बातें सबूत के तौर पर बताई जो सिर्फ गौरव और एलन ही जान सकते थे। मेलेनी ने उन्हें बताया कि गौरव उनसे बात करना चाहते हैं। एलन आगे बताती है कि उन्होंने गौरव की स्पिरिट से कुछ हरकत करने को कहा ताकि वो श्योर हो सके, और गौरव ने उनके दाएं तरफ की बाल खींचे जिनसे उन्हें महसूस हुआ कि वो वही हैं। उस दिन मेलेनी के थ्रू गौरव ने एलन के साथ अपनी मौत के करीब हुए कई हादसे शेयर किए जिनकी वजह से उन्हें यह कदम उठाना पड़ा। अब वो डिटेल्स क्या थी ये तो एलन ने पब्लिकली रिवील नहीं किया, लेकिन गौरव के चाहने वालों को यकीन दिलाया कि वो अब जहां भी है वहीं पे खुश हैं। गौरव तिवारी आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन अपने केसेस और डेडिकेटेड इन्वेस्टिगेशन के जरिए उन्होंने सबके दिलों पर एक छाप छोड़ दिया है। गौरव सर कहते थे कि जिस तरह जीवित लोग अपना ओपिनियन रखते हैं वैसे ही आत्माएं अपनी बात रखती हैं। रिसर्च और फाइंडिंग्स के थ्रू उन्होंने कई जगहों से जुड़ी भ्रांताएं नष्ट की और लोगों तक सच्चाई पहुंचाई। उनका सफर छोटा था मगर काबिले तारीफ था। शायद यही वजह है कि उनके जाने के बाद भी उनकी लेगेसी जिंदा है और हमेशा रहेगी। अब कुछ लोग हैं जो इन चीज़ों को मानते हैं, वहीं कुछ लोग हैं जो इसे बिल्कुल भी नहीं मानते, और मैं दोनों की ओपिनियन को रिस्पेक्ट करता हूं। मैं यहाँ अपनी कोई ओपिनियन नहीं दूंगा, लेकिन हाँ, मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहता हूँ कि आप किन में से हैं। क्या आप इन चीज़ों को या इन घटनाओं को मानते हैं या फिर आपका इनमें कोई विश्वास नहीं, ये बस आपके लिए एक एंटरटेनमेंट है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और यहाँ मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए गए पहले लिंक पर क्लिक करके आप KukuFM को जरूर डाउनलोड कीजिएगा, और वहां आप मेरा कोड HAUNTT50 यानी कि हॉन्ट फिफ्टी का इस्तेमाल कीजिए to get fifty percent off on yearly subscription. जाने से पहले हमारे चैनल haunting tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियोज लाते रहते हैं।
Actually, your conscious mind consists. There's a theory called holographic universe, like in a hologram.
नहीं समझना चाहिए।